हेलो दोस्तों, तो आज हम करने वाले हैं Electricity के बेसिक टर्म्स। बहुत ही बेसिक लेवल से शुरू करूंगा, जीरो लेवल से स्टार्ट करके आगे की ओर जाएंगे और इसमें हम बेसिक लेवल रखेंगे, बहुत ज़्यादा आगे तक नहीं जाएंगे, डेप्थ तक नहीं जाएंगे। तो देखिए हमारे पास एक अच्छी वीडियो है जिससे हमें समझ आने वाला है, काफ़ी नॉलेज मिलेगी आपको इस वीडियो से। तो हमारे पास देखिए इन्होंने स्टार्टिंग किससे करते हैं कि Electricity से हर काम हमारे घर में होने शुरू हो गए, ठीक है। चाहे आपके वैक्यूम क्लीनर है, चाहे आपके कार में कुछ पार्ट्स हैं जो Electricity से चल रहे हैं, प्लेन में भी Electricity से काम चल रहा है, ठीक है, माइक हो गया, कुछ भी है हमारे पास ऐसी चीज़ें जो Electricity से ही चल रही हैं। लेकिन ये Electricity है क्या, इसको अगर समझना चाहें तो इसको अगर समझना चाहते हैं तो एक चीज़ देखते हैं। तो हमारे पास मेन जो स्टार्टिंग का पार्ट है जिसको हमने समझना वो है स्ट्रक्चर ऑफ मैटर, कि मैटर किसका बना हुआ है। देखिए दुनिया में हर चीज़ अलग अलग है, ठीक है, उसके मैटर जो बहुत ज़्यादा बड़ा है हमारे पास यूनिवर्स में बहुत कुछ है, उसके अंदर हम लिस्ट बनाएं तो किस तरह से देखो लिस्ट बनती है कि हमारे पास देखिए निकल है, कॉपर है, चाहे हमारे पास आटा भी है ना, ठीक है, तो ये जो आटा गूंथ रहे हैं वो भी हमारे पास क्या है, ये कुछ मैटर का बना हुआ है, एटम्स का बना हुआ है, ठीक है। तो इसके बारे में समझेंगे हम और इसके बारे में बहुत ही इजी लेवल से सब स्टार्ट करेंगे और यहाँ पे हम चलेंगे और ये देखिए हमारे पास क्या समझाएंगे इसको कि हम बीच में अंदर तक जूम करेंगे इसको, कि किसी कागज है हमारे पास, कागज को हम जूम करते हैं और जूम करने के बाद अंदर देखते हैं कि अंदर क्या है। तो सबसे जो छोटा पार्ट है जो आज तक किसी ने नहीं देखा, ठीक है, ये भी दिक्कत है कि किसी ने देखा ही नहीं है, जूम करते जाएं करते जाएं तो हमारे पास एक छोटी आइटम आती है, एटम। एटम के अंदर जो होता है, अंदर होता है एक न्यूक्लियस और बाहर उसके क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स घूमते होते हैं। हमें इसकी स्ट्रक्चर समझनी है और Electricity अपने आप समझ आ जाएगी, ठीक है, इसकी स्ट्रक्चर से समझ आ जाएगा सारा कुछ। अगर हमारे पास इलेक्ट्रॉन्स देखें तो इस तरह से घूम रहे होते हैं लगातार, लेकिन हम इस तरह से समझ नहीं सकते इलेक्ट्रॉन्स कैसे घूम, हम रोक लेते हैं, एक बार देखते हैं कि इलेक्ट्रॉन्स रुके हुए हैं हमारे पास इस तरह से हैं। अब मैं आपको एक चीज़ समझाऊंगा, उसमें आपको बहुत ही इजी से समझ आ जाएगा। तो यहाँ पे बहुत अच्छा समझाया हुआ है, इससे हम समझेंगे कि इलेक्ट्रॉन्स, प्रोटॉन्स और मेरे पास न्यूट्रॉन्स क्या क्या होता है। देखिए हमारे पास ये है न्यूक्लियस, तो न्यूक्लियस में क्या होता है हमारे पास, वो होता है प्रोटॉन। तो मैं इसके अंदर एक प्रोटॉन रख देता हूँ। प्रोटॉन जितने होते हैं ना उसके अकॉर्डिंग हम क्या कर देते हैं, उसका एलिमेंट का नाम रख देते हैं। हमारे पास प्रोटॉन कितने हैं, प्रोटॉन यहाँ पे डाल दिया एक, तो यहाँ पे देखिए हाइड्रोजन एटम आ गया, ठीक है, हाइड्रोजन एटम आ गया। इसके ऊपर एक और चीज है नेट चार्ज और मास नंबर, दो चीजें ये भी समझनी है आपको, नेट चार्ज और मास नंबर ये भी समझना है। अब देखिए एक चीज याद रखना, आप क्या करना है कि प्रोटॉन जो होता है ना, प्रोटॉन वो होता है पॉजिटिवली चार्ज, पॉजिटिव चार्ज होता है, और इलेक्ट्रॉन जो होते हैं हमारे पास वो नेगेटिव चार्ज होते हैं।
और न्यूट्रॉन जो होते हैं, न्यूट्रॉन उस पर कोई भी चार्ज नहीं होता, वो न्यूट्रल होता है, वो उसमें कोई चार्ज नहीं होता, ठीक है। हमारे पास जो प्रोटॉन है वो इनसाइड इसके होगा, ठीक है, और इसके कारण एलिमेंट का नंबर आएगा, नाम आएगा, H आ गया, हाइड्रोजन आ गया। अभी मैं इसके अंदर एक न्यूट्रॉन और डाल देता हूं, ये प्रोटॉन के साथ न्यूट्रॉन डाल देता हूं। अभी देखिए एक प्रोटॉन और एक न्यूट्रॉन, इन दोनों को जोड़ने के बाद जो बनता है वो बनता है मास नंबर। क्या बनता है? Mass number. इसका मास नंबर बन गया टू, लेकिन इसके अंदर नेट चार्ज कितना है? Plus one. नेट चार्ज का मतलब क्या है? अभी इसके पास है क्या? इलेक्ट्रॉन तो है नहीं, एक प्रोटॉन है और वो अंदर है, वो है प्लस वन, क्योंकि एक है ना, एक है, प्लस में है, प्लस वन इसके अंदर क्या है? प्रोटॉन है, इलेक्ट्रॉन नहीं है। अगर मैं इसके अंदर इलेक्ट्रॉन डाल दूं, और इलेक्ट्रॉन हमेशा बाहर रिवॉल्व करते हैं यहाँ पे, अभी यहाँ पे लिखा आ गया न्यूट्रल एटम। अभी क्या हुआ है कि यहाँ पे जीरो चार्ज आ गया, देखिए नेट चार्ज कितना आ गया? जीरो। प्लस वन बाहर था, माइनस वन यहाँ पे प्लस वन अंदर था और माइनस वन बाहर है, माइनस और प्लस मिलके जीरो बना दिया, समझ रहे हैं? नेट चार्ज क्या आ गया अभी? जीरो आ गया। इस पे कोई भी चार्ज नहीं है, इसके ऊपर कोई चार्ज नहीं है, तो हमारे पास प्लस वन और माइनस वन, इसलिए वो जीरो आ गया नेट चार्ज। अभी ये क्या है, ये एक्चुअली कंडीशन ये आ गई कि ये न्यूट्रल एटम, अब करंट नहीं आएगा इसमें से। अगर किसी चीज को मैं टच करता हूं, अगर मैं इस बोर्ड को टच करता हूं, ये करंट नहीं दे रहा मुझे, ठीक है। टीवी को टच कर रहा हूं तो करंट नहीं आ रहा मुझे। क्यों नहीं आ रहा? क्योंकि इसके ऊपर चार्ज जो है वो जीरो है। जीरो चार्ज का मतलब है उसके अंदर हाइड, ये जो प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन, उसकी संख्या बराबर है, उसकी काउंट बराबर है। अगर मैं इसके अंदर प्रोटॉन एक और डालता हूं, देखिए साथ के साथ ये हीलियम आ गया, और न्यूट्रॉन डालने के बाद ये मास नंबर जो है हमारे पास, ये मास नंबर चार बन गया इसका ऐड करने के बाद, और एक इलेक्ट्रॉन डाल देता हूं, अभी ये न्यूट्रल हो गया। लेकिन अगर इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा आ जाए तो, अगर न्यू इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा आ जाए, और ये होता है, ये हम करते हैं जानबूझ के, हम करते हैं, किसी के अंदर इलेक्ट्रॉन्स की मात्रा बढ़ा देते हैं, ठीक है। तो हमारे पास इलेक्ट्रॉन्स अगर बढ़ जाएं, ये देखो ये जैसे ही डाला यहाँ पे, ठीक है, ये स्ट्रक्चर ऑफ एटम पूरा मैं अलग से समझा दूंगा आपको, अभी एक बार इस वीडियो के लिए आपने समझना है इसके बारे में, ठीक है। एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पे आ गया। अभी देखो अंदर कितने हैं हमारे पास, दो प्रोटॉन मतलब प्लस दो, और बाहर इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं, तीन, माइनस तीन, तो माइनस तीन प्लस दो तो माइनस एक मेरे पास चार्ज आ गया, तो माइनस एक मेरे पास चार्ज आ गया कि करंट है इसमें, इलेक्ट्रॉन थोड़ा एक्स्ट्रा आ गया। अगर इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा और डाल देता हूं, देखो तो ये माइनस टू चार्ज आ गया, माइनस टू, देख रहे हैं, माइनस टू चार्ज आ गया। इलेक्ट्रॉन बढ़ रहा है, इलेक्ट्रॉन बढ़ रहा है और इसके अंदर क्या आ रहा है, Electricity आ रही है, करंट आ रहा है इसके अंदर। हाँ समझ रहे हैं? जैसे जैसे इसके अंदर इलेक्ट्रॉन बढ़ते जाएंगे इसके अंदर इलेक्ट्रिक चार्ज आता जाएगा। ठीक है, सिंपल है, इससे बहुत ज्यादा आपको क्लियर होने वाला है, ये समझ आ गया होगा। अब हमें ये समझ आ गया कि किसी के अंदर इलेक्ट्रॉन की संख्या अगर बढ़ा दें तो हमारे पास उसके अंदर चार्ज आ जाएगा। अब वापस उसी वीडियो में चलते हैं और हम समझ, हमारे यहाँ पे क्या होगा कि बहुत ज़्यादा एटम जो हैं, एटम के पास फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं वो बार बार इधर उधर घूमते रहते हैं, ठीक है। तो दो अगर एटम जोड़ दें तो एक के इलेक्ट्रॉन दूसरे के पास, दूसरे के इलेक्ट्रॉन इसके पास, इधर उधर घूमना शुरू कर देते हैं, ठीक है, एक दूसरे का ट्रांसफर करना शुरू कर देते हैं। और बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स हैं, बहुत सारे एटम्स हैं, तो एक दूसरे के साथ इधर उधर शिफ्ट होते रहते हैं, शिफ्ट होते रहते हैं। उसी शिफ्ट होने, जो इलेक्ट्रॉन्स इधर उधर शिफ्ट हो रहे हैं ना, उसी में हमारे पास फ्री इलेक्ट्रॉन्स हमें मिल जाते हैं, जिसका हम फायदा उठाते हैं। अगर हम नेगेटिव चार्ज और पॉजिटिव चार्ज को आपस में जोड़ दें, इसी को समझना बड़ा ही अच्छा है, इस कंसेप्ट को समझना कि हमने करना क्या है। हमने इतना सा काम करना है कि नेचर के लॉ को समझना है कि अगर मैं इस प्लेट के अंदर, इसके अंदर नेगेटिव चार्ज ज़्यादा भर दूं, मतलब इलेक्ट्रॉन्स ज़्यादा कर दूं, इसमें इलेक्ट्रॉन्स कम हो, इसमें इलेक्ट्रॉन्स कम हो, और इन दोनों को आपस में जोड़ दूं, तो ये क्या होगा, इलेक्ट्रॉन्स इधर भाग के इधर जाना शुरू कर देंगे। ये नेचर का लॉ है, नेचर इसी तरह काम करती है, ठीक है, नेचर इसी तरह काम करती है। अगर मेरे पास एक टैंक है ना पानी का, एक टैंक में फुल भरा हुआ है पानी और एक टैंक में खाली है, टैंक खाली है, और इन दोनों को पाइप से जोड़ दे तो अपने आप पानी इधर जाना शुरू होएगा जब तक वो बराबर नहीं आ जाता। ये नेचर के लॉ है, ठीक है। वो अलग बात है, हमने जो चीज़ बनाई है पैसा, वो इस लॉ को नहीं देखता। जिसके पास भरा हुआ है वो अपना और टैंक भर रहा है, दूसरे खाली है तो उसका और खाली कर रहा है। लेकिन ये नेचर नहीं ऐसा करती। नेचर करेगी क्या कि जिसके पास इलेक्ट्रॉन्स ज़्यादा है और दूसरे पास कम है, वो इलेक्ट्रॉन्स इधर भागना शुरू कर देंगे। अगर हम दोनों को, इन दोनों को जोड़ दें, किसी ना किसी तरीके से जोड़ दें, तब ये क्या हो जाएगा, जब तक ये न्यूट्रल नहीं होता तब तक ये इलेक्ट्रॉन का आदान प्रदान चलता रहेगा, ठीक है। तो ये नेगेटिव चार्ज है, यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज है। ये सारा काम जो होता है ना, ये हमारे पास जितनी बैटरीज हैं सब में यही काम हो रहा है, बस कुछ नहीं है ज़्यादा। दो प्लेट्स हैं बस, उसी प्लेट के अंदर हमारे पास क्या है, हमारे पास एक सोल्यूशन है जिसके अंदर हमने प्लेट्स को डाल रखा है, ठीक है। अगर मान लो कि यहाँ पे मेरे पास जिंक है और एक मेरे पास लिक्विड है, अभी हम ज़्यादा डिस्कस नहीं करेंगे इसके अंदर, लिक्विड बनाया है इस तरह से हमने, एसिड है, ठीक है, ये लिक्विड है, जिसके कारण क्या करते हैं हम इसके अंदर रिएक्शन करते हैं, ठीक है, रिएक्शन करते हैं और इलेक्ट्रॉन्स इसमें एक्स्ट्रा आ जाते हैं, उस रिएक्शन के कारण इलेक्ट्रॉन्स इसमें आ जाते हैं, ठीक है। लेकिन यहां पे जो प्लेट है ना, ये, ये हाई इलेक्ट्रॉन्स, ज्यादा इलेक्ट्रॉन्स है इसके पास, और इसमें जब हमारे पास दूसरा है, ठीक है, दूसरी प्लेट में हमारे पास क्या करते हैं, हम इलेक्ट्रॉन्स तो डालते हैं लेकिन कम डालते हैं। एक चीज समझना, वही वाला काम है, खाली टैंक, टैंक नहीं है, लेकिन हमारे पास ये नेगेटिव चार्ज तो है लेकिन इसके कंपैरिजन ये कम है, इसमें इसके कंपैरिजन ये पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है। कंपैरिजन में है, था इसमें भी इलेक्ट्रॉन्स था इसमें, इसमें लेकिन मान लो 5000 इलेक्ट्रॉन्स है, इसमें सिर्फ 100 इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो ये इसके कंपैरिजन क्या बन जाएगा, ये पॉजिटिव चार्ज बन जाएगा इसके कंपैरिजन। तो ये पॉजिटिव हो गया, ये नेगेटिव हो गया। अगर हम इन दोनों को आपस में जोड़ दें, हम इसको आपस में जोड़ तो इलेक्ट्रॉन्स क्या करेंगे, यहां से भागना शुरू करेंगे, यहां से भागना शुरू करेंगे। क्यों? क्योंकि नेचर ने ऐसा बनाया हुआ है, ठीक है, नेचर ने ऐसा बनाया, हम, हम कुछ नहीं कर सकते। हम क्या करेंगे, इन दोनों को जोड़ के इनका सोल्यूशन जो है वो मिक्स कर देते हैं आपस में। अब देखिए तीन फैक्टर हैं जो हमें समझने वाले हैं इस चीज में, तीन फैक्टर हैं जो समझने वाले हैं। पहला है प्रेशर, ठीक है। अब मोस्टली हमारे मैकेनिकल के स्टूडेंट्स हैं, फिजिक्स पढ़ने वाले मैकेनिकल के स्टूडेंट हैं, तो हम उसी लैंग्वेज में समझेंगे। पहला है प्रेशर, दूसरा है करंट, ठीक है, करंट, और तीसरा है रेजिस्टेंस। तीनों चीजों को आज हम समझेंगे, ठीक है, तीनों चीजों को समझें। प्रेशर क्या है, देखिए प्रेशर क्या है, वो फोर्स है जो इलेक्ट्रॉन्स को इधर धक्का मार रही है। इस चीज को समझना, इस चीज को समझना कि प्रेशर या हमारे पास इस प्रेशर को क्या कहेंगे, ये एक चीज समझना। अगर मेरे पास यहाँ पे कोई प्लेट, यहाँ पे इतनी सी हाइट है और ये जा इतनी हाइट है, अगर मैं एक प्लेट रखता हूँ इस तरह से टेढ़ी और एक बॉल इसके ऊपर से गिराता हूँ तो ये भागेगी, इधर से इधर भागेगी। लेकिन अगर यही हाइट ज़्यादा होती, यही हाइट ज़्यादा होती और इनका एक ही हाइट कम होती, अब देखो, अब यही प्लेट के ऊपर बॉल रखेंगे तो ये तेज भागेगी। इसी को समझते हो। ये जो डिफरेंस है ना, यही सेम डिफरेंस, ये जो हाइट का डिफरेंस है, यही सेम डिफरेंस इलेक्ट्रॉन्स का भी होता है। इलेक्ट्रॉन्स का आपस में जो डिफरेंस है उसके कारण उसके जो इलेक्ट्रॉन्स है वो मूव करने की प्रेशर वो अलग-अलग होगा, वो अलग-अलग होगा कि यहां से जो इलेक्ट्रॉन्स है उसको लात मारी जाएगी, वो लात मारी जाएगी, वो प्रेशर मारा जाएगा और ये पकड़ेगा इसको, ये पकड़ेगा क्या है मुझे दे दे। तो ये जो प्रेशर है, ये आपस में प्रेशर क्या है, डिफरेंस है इलेक्ट्रॉन्स का, कितना डिफरेंस है। अगर हम कहते हैं 220 वोल्टेज, वोल्टेज, वोल्टेज क्या है, वो इलेक्ट्रॉन्स का आपस में डिफरेंस है कि यहां से कितनी हाइट से नीचे वाली हाइट तक जाना है। इस तरह से आप समझ सकते हो इस चीज को, ठीक है। जै-, जैसे जैसे वोल्टेज बढ़ती जाती है वैसे वैसे वो इलेक्ट्रॉन्स का डिफरेंस बढ़ता जाता है। यहां से इलेक्ट्रॉन्स निकलेंगे और यहां जाएंगे, इतना सा काम है।
अब हम क्या करेंगे, ये जो है ये क्या है, प्रेशर, और प्रेशर हम जो वर्ड यूज करते हैं वो यूज कर रहे हैं हम वोल्टेज के लिए, ठीक है। तो उसके लिए हमने वोल्ट मीटर बनाया और वोल्टेज चेक करनी, वोल्ट हम कहते हैं ना कई बार 220 वोल्ट आ रही है, घर में बिजली आ रही है, 440 वोल्ट है, तो हम उसको वोल्टेज बोलते हैं। ये हमने डिफरेंस क्रिएट करना ही मेन मकसद है, ठीक है। तो ये धक्का मार रहा है और ये रिसीव कर रहा है इस चीज को। अब समझ आ रहा है थोड़ा सा, ठीक है। ये बहुत ही मज़ेदार कहानियाँ हैं और मज़ेदार वीडियो है, इससे बहुत ज़्यादा आपको समझ आएगा। अब अगर ये वायर जोड़ दें, ठीक है, इसको, तो इलेक्ट्रॉन्स भागना शुरू कर देंगे। इलेक्ट्रॉन्स भागे, देखिए हाइट अलग चीज़ है, कितनी आपस में डिफरेंस है वो अलग चीज़ है, और इनका भागना अलग चीज़ है। कितनी तेजी से ये इधर भाग रहे हैं वो कहेगा क्या, करंट, वो कहलाएगा करंट, ठीक है। अब इलेक्ट्रॉन्स जो है वो इधर उधर भागते हैं, ठीक है, ये इधर उधर जा रहे हैं, लेकिन अगर हम इनको वायर से जोड़ देते हैं तो इनको एक स्पेसिफिक डायरेक्शन मिल जाती है कि इस तरफ भागना है। उसको पहले नहीं पता होता, वो इधर उधर भाग रहे होते हैं। जब हम डायरेक्शन दे देते हैं उन्हें कि इस तरफ भाग, तो उनके स्पेसिफिक डायरेक्शन मिल जाती है कि इस मुझे जाना है लेकिन इस तरफ जाना है, तो डायरेक्शन उन्हें मिल गई, इलेक्ट्रॉन्स इधर जाना शुरू हो गए, इस तरफ जाना शुरू हो गए, समझ रहे हैं। तो मेरे पास ये करंट लगातार जा रहे हैं, ये इलेक्ट्रॉन्स भाग भाग के जा रहे हैं, और इनके भागने की स्पीड को चेक करते हैं एम्पियर में, करंट चेक करते हैं एम्पियर में। तो एम्पियर क्या है, इलेक्ट्रॉन अगर कितने इलेक्ट्रॉन, ये नहीं है ये एक दो इलेक्ट्रॉन, हजारों लाखों इलेक्ट्रॉन जो होते हैं एक सेकंड में, एक सेकंड में पार कर जाते हैं कितने कितने एक जगह से, ठीक है। अब यहां से ये भागेंगे इलेक्ट्रॉन, ये देखो अब स्पीड कम है इलेक्ट्रॉन भागने की एक सेकंड में, जैसे जैसे एम्पियर बढ़ा बढ़ाऊंगा मैं, करंट बढ़ाऊंगा, उतने ज्यादा इलेक्ट्रॉन्स वहां से पास होना शुरू हो गए, ज्यादा इलेक्ट्रॉन्स पास होना शुरू हो गए, तो उसको हम क्या कहेंगे, करंट, ठीक है, करंट। तो ये प्रेशर पे डिपेंड करेगा। अब तीसरी चीज है रेजिस्टेंस। रेजिस्टेंस क्या है, इनको रोकने वाला, कि नहीं मैं नहीं जाने दूंगा अपने में से। वो रेजिस्टेंस होता क्यों है? रेजिस्टेंस होता है एक्चुअली क्या है, इलेक्ट्रॉन जो है ना वो टकरा जाते हैं न्यूक्लियस के साथ। जितना ज्यादा वो न्यूक्लियस के साथ टकराते जाएंगे उतने ज्यादा वो रेजिस्टेंस क्रिएट होती जाएगी, उतनी ज्यादा रेजिस्टेंस क्रिएट होती जाएगी। अब आपको एक चीज दिखाता हूं, उस फोटो से आपको बहुत ज्यादा अच्छा समझ आने वाला है। इस फोटो में देखो आपको बहुत ही अच्छा समझ आएगा। ये बंदा क्या कर रहा है, ये एक तरह क्या है कि ये पाइप है, पाइप है, ये वोल्ट जो है इसको धक्का मार रहा है। वोल्टेज क्या करता है, प्रेशर इसको धक्का मारता है। एम्पियर क्या है, करंट वहां से फ्लो हो रहा है, और ये रेजिस्टेंस ओम, ओम जो है बंदा उसने ये बताया था रेजिस्टेंस के बारे में, तो उनको नाम ओम दिया गया, ठीक है। और रेजिस्टेंस के जो यूनिट है वो ओम दिए गए। इनको रोक रहा है, देखो पाइप हम जैसे खींच रहे हैं, जितना ज्यादा रेजिस्टेंस क्रिएट करोगे उतना करंट कम फ्लो करेगा। यहां से ये प्रेशर, ये धक्का मार रहा है कि निकल यहां से।
तीनों चीजें एक ही फोटो से आपको क्लियर हो सकती हैं, तीनों चीजें आपको एक ही फोटो से क्लियर हो सकती हैं। तो ये मेरे पास वोल्टेज, करंट और ये रेजिस्टेंस। तो जितना ज़्यादा आप रेजिस्टेंस बढ़ाओगे करंट उतना कम जाना शुरू हो जाएगा। आप जैसे फैन है, आपको फैन का बोलते हैं कि जो फैन है हमने स्लो करना है, स्लो करते हैं हम क्या कर देते हैं, रेजिस्टेंस बढ़ा देते हैं, हम नॉब को घुमा देते हैं। नॉब घुमाते हैं ना जब, वो एक्चुअली क्या कर देते हैं, वो उसमें हम रेजिस्टेंस बढ़ा देते हैं, करंट कम जाना शुरू हो जाता है। उसके कारण हमें क्या है कि फैन स्लो होने लग जाता है, ठीक है, फैन स्लो हो जाएगा, हमें ये लगेगा ठीक है, वो हमें नहीं पता कि हम रेजिस्टेंस को कंट्रोल कर रहे हैं। अगर हमने फैन की स्पीड बढ़ानी है तो रेजिस्टेंस ये कहेगा छोड़ यार थोड़ा सा जगह जाने दे करंट को, तो जा रहे हैं वहाँ से इलेक्ट्रॉन्स और हमें फ़ायदा देंगे, ठीक है, वो हमें फ़ायदा देंगे। तो ये जितना ज़्यादा बढ़ता जाएगा ना, ये टकराव बढ़ता जाएगा, उतना ज़्यादा रेजिस्टेंस बढ़ता जाएगा। और रेजिस्टेंस के यूनिट होते हैं ओम, ठीक है। और ये जितने ज़्यादा रेजिस्टेंस बढ़ता जाएगा वो डिपेंड करता है कि मटेरियल पे, मटेरियल में रेजिस्टेंस कितना है। जैसे जैसे ही देखिए करंट, अगर रेजिस्टेंस कम होगा तो conductor, good conductor of electricity बन जाएगा, कि उसमें इलेक्ट्रॉन्स बड़ी आराम आराम से जा रहे हैं, उसको कोई रोक नहीं रहा, वो है गुड कंडक्टर। और जितन, जितना ज़्यादा रेजिस्टेंस बढ़ता जाएगा करंट इसमें से फ्लो नहीं करता। जैसे वुड है, वो क्या है, bad conductor of electricity. Plastic क्या है, बैड कंडक्टर ऑफ Electricity. तो ये हमें समझना पड़ता है, ठीक है, सिंपल है। तीन चीजें हमने समझी, करंट, वोल्टेज और तीसरा रेजिस्टेंस। मुझे उम्मीद है कि आपको ये चीज़ समझ आई होगी। आपको ये कॉन्सेप्ट कैसा लगा और ये सारी एनिमेशन ये कैसी लगी, ये कमेंट बॉक्स में जरूर बताया कीजिए, ताकि मुझे भी पता लगे आपको समझ आ रहा है या नहीं आ रहा। और मेरी बनाई और ज़्यादा वीडियोस अगर आप देखना चाहते हैं तो यूट्यूब के सर्च बॉक्स में लिख दीजिए टॉपिक का नाम और साथ में लिख दीजिए gear institute. अगर उस टॉपिक पे मैंने वीडियो बनाई है तो आपके सामने आ जाएगी। Thank you, thank you so much.